हे गाईज देखो आज के टीट में दो ऐसे रिनेवेवल एनरजी वाले स्टॉक हैं जो वाकी में काफी एच्छा पर्फॉर्म करके दिखाते जा रहे हैं तो एक कॉमन कोश्चन अगर इन में से तच सालों के लिए होल्ड करते हैं तो कौन सी चीज है जो बड़ा बस मैं आपको बता रहा हूँ कि मतलब किसका फ्यूचर थोड़ा मतलब जिसका परफॉमेंस अच्छा दिख रहा है जिसका थोड़ा बिजनस अच्छा दिख रहा है और क्या खबरे दिखने को मिल रही है वो मैं आपको बताता हूँगा और किसके पास यह जो सुजलों ने देखो लगबग 4% भागा है highest level पर गया है सर 14 years मतलब 14 सालों का जो बनवास होता है न सर वहाँ उससे भी एक के दमागे निकल चुका है सर यह एक update यहाँ पर आया है सर यह update क्या बोलता है यहाँ पर देखे बोला जा रहा over what क्या over what है वो भी जान लेंगे तो यह बोला जा रहा है on the chart सुजलांस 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 का share just inter over what territories आपको देखने को मिला है सर तो आज जो है सुजलां थोड़ा सा जो है over what के zone में जाना start कर दिया सर मतलब यहाँ से खतरी की घंटी थोड़ी बहुत बजना start हो जाती है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि कल के date में इसा stock crash हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं है और यह point सर आप लोगों के लिए important है अगर आप लोगोंने सुजलां को खरीद रखा है तो ठीक है आइनोक्स वालों के लिए नहीं है यहाँ देख सकते हो सुजलां वाज also यहाँ देख सकते हो कि news recently तो सर यह अभी भी सर रिसेंट में यह news में था इनके management से यह question पूछा गया था कि भाई आप shareholders को benefit कब दोगे in the form of dividend dividend for shareholder during the recent earning call अभी जो हाल फिलाल में जिस तरीके साब लोग पैसा कमा रही हो उसमें से शेर होल्डर को कुछ dividend मिलेगा नहीं मिलेगा कोई expect मतला force नहीं किया जा रहा देखो आप shareholder हो तो आपका हकोता है कि आपको dividend दिया जाए अगर company अच्छा पैसा कमा रही है तो लेकिन अगर नहीं कमा रही है तो नहीं तो उसी तरीके से इन से पूछा गया management के तरप से तो ये इस बात से भी चर्चे में है अगर company अच्छा पैसा कमा रही हो तो dividend मिलेगा अगर company पुरी तरीके से debt free हो जाएगी और बढ़ियां अगर माल लेते position पर हो सकता है और जब company sir dividend देना start करतेगे तो sir stock बहुत और ज़्यादा भागना start करतेगा फिर और वही चीज़ यहां पर बोला जा रहा था I know all shareholders love dividend सबको भई dividend चाहिए भई ठीक है लेकिन इन लोगों ने बोला I cannot answer that question right now अभी sir वो सारे जो है answer नहीं दे सकते हैं कि क्या है नहीं है लेकिन हाँ यतना है कि sir आप dividend से भी related जो एक ख़बर आना start हो गई है अप dividend का मतलब क्या होता है dividend का मतलब होता है कि company के पास excess cash flow है उसको बोले जाता financial language में free cash flow और सुजलोन के price release में आपको sir orders related सारी जनकारी आपको मिलती रहेगी sir कि लगबग 2020 में 21 में 22 में 23 में 24 में 25 में कितना order है भाई company के पास वो सारा data यहाँ पर आपको दिखने को मिल जागा तो यहाँ देखेंगे 11 June को company को लगबग 103 megawatt का order मिलता हो न जरा है उससे पहले 31 में को sir इनके पास लगबग 81.9 मेंगा वाट का order मिलता हो न जरा है उससे पहले 29 में को sir यहाँ पर देख सकते हो उनके पास फिर 551 मेंगा वाट का order मिलता हो न जरा है फिर देख सकते हो 24 में को sir यहाँ पर यह quarter results related खबर आई थी वहाँ पर फिर 22 में को सर यहां पर देख सकता हो 402 MW का रिलेटेड जो है order आता हो नजर आ है तो सर धड़ा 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 इस financial year में इतना जाज हो जो है इस कदर order मिलता हुआ नजर आ रहा है कंपनी से रिलेटेड और यह इस साल का है सर यह financial year का है अब दो चार मही को अच्छा का सा जो है order मिलना स्टार्ट हो गया है सर उसके बाद से दिखेंगे इस stock को भी सर बहुत सारे लोगों ने प्यार दिया है बहुत सारे लोगों ने खरीद रखा है किसके किसके पास से आप comment करके बता सकते हैं प्राइस वराइस कुछ मत बताएगे कि ऐसा नहीं यह क्या है कि सर सुजलों जिस तरीके से 400 लेवल से सर गिरा था वह वहाँ नहीं पहुंच पाया है लेकिन सर यह उससे 44% ऊपर पहुंच चुका है सर और यहाँ पर promoters थोड़ी बहुत अपनी हिस्सेदारी बेचनी की भी कोसिस कर रहे हैं और यह जो company है सर थोड़ा smart है एक ज्यादा अच्छा होता सर बोनस यह है ठीक है सुजलों यहाँ पर जो pairs देखने को मिला सर मतलब उसका जो competitor है वह देखने को मिला और बताया जारा कि company जो है debt free मनने के मामले में भी सर आगे बढ़ रही है और बताया जारा infusion कितना तो 900 करोड का यहाँ पर देख सकते हो 900 कर यह इकठा भी कर रहे हैं या तो अपने stake बेच के या तो low लेकर या पैसा raise करके किसी तरीके से और यह जो है company debt free करने के कोशिज कर रहे हैं तो चारों तरप से अगर आप देखें तो sir bonus देने में या फिसल लगबग company debt free होने में यह fundamentally strong होने में यह company थोड़ा strong दिख रहा है कर देखें से इसका मतलब यह नहीं मैं बो ल आहीं सुजल लोग बोलें यह 55 का है और यह 155 का तो सस्ता यह पढ़ रहा है इसको घर देंगे सर ऐसे देखेगे तो कैसे काम चलेगा, ऐसे नहीं देखा जाता कभी भी, कि इस तरीके से सर कभी भी देखा जाता हो, कमपनी का साइज देखा जाता है सर, ठीक है, कमपनी का साइज देखा जाता है सर, उस तरीके से यहां पर अगर देखोगे, तो सुजलोन लगबग 75,000 क्र और यह केवल 20,000 क्रोड की कमपनी है, यह छोटी कमपनी भी है, रिटन देने में भी सर एक कदम आगे है, ऐसा है सर, और इसका लगबग अगर देखोगे, पी रेशियो तो यहाँ पर नहीं बताया जारा, लेकिन इसका भी पी रेशियो बताया जारा 105 का, थोड़ा महेंगा है सुजलोन, बुक वेल्लू 2.91 का देखने को मिला, और यहाँ पर बुक वेल्लू 13 का देखने को मिला, तो सर यह लोग फ्यूचर एस्टीमेट पर ज्यादा खेल रहे हैं सर, ठीक है, इसको बोलते हैं, डिसकाउंट, डिसकाउंट बोल जाता, अगर आगे गया है, तो जिमेदारी कहां किसके पास है सर, प्रमोटर के पास, तो फेमोटर बोल रही है कि भाई देखो, यहाँ पर केवल 13 परसेंट है, यहाँ पर देखो 52 परसेंट है, तो यह कमपनी सा रिटन देने में भी, देट फ्री होने में में भी मामले में एक कदम आ गे है, और लगभग सर चारो तरप से आगए है सर वेलवीशन वाइस पर उसके बाद देखेंगे तो यहां foreign foreign investors के पास 19% है सर इनके पास 20% है फिर इनके पास domestic वाले के पास 6% है इनके पास 29% है public के पास तो public के पास यहां 60% है और यहां पर केवल 27% है तो public यहां ज्यादा safe है सर ठीक है यह जो मैं आपको बता रहा हो यह जशीज़े है सर यह मैं आपको जशीज़े बता रहा हूँ इसको ज्यादा serious लेकि मत किजिगा ठीक है उसके बाद आपको जो बताया जा रहा करने के लिएiden कार यह तो यह company अपने आपको date-free करने के लिए पैसा ही कठा कर रही है और सूजलों से डेट फ्री बंते हुए नज़र आ रहे है इस वाजे से इनसे डिविडेंड का डिमांड किया जा रहा है क्योंकि से 75,000 क्रोड की कमपनी है छोटी मूटी कमपनी नहीं है इस वज़े से तो ये फर्क है तो ये कमपनी के पास डेट है ल जो आवर वर्ड जॉन पर है, तो sir उसको धीरी-धीरी चलने में, उसको जो चलेगा तो धीरी-धीरी चलेगा, क्योंकि sir 75,000 क्रोड की कंपणी है और वो sir कि वल 20,000 क्रोड की कंपणी है, तो छोटी कंपणी ज्यादा रीटर निकाल के दे सकती है लंबे से मेह में sir, बाकी मैं लोग साथ मिलके काम कर रहे हैं सर और भी बड़ी बड़ी डील के बारे में बताऊंगा तो वहां पर आपको और थोड़ बहुत जो है नजरिया देखने को मिलेगा कि कौन बैस्ट है और अगर अगर सकते हैं सर